और इसी बीच रुख करते हैं बड़ी खबर का राहूल गांधी के ट्विटर अकाउंट को लेकर बड़ी खबर राहूल गांधी का ट्विटर अकाउंट बहाल पिछले एक हफते से लॉक था राहूल गांधी का ट्विटर अकाउंट बाकी कॉंग्रिस ने ताओ के भी ट्व ट्विटर अकाउंट को लेकर ये बड़ी खबर सामने राहुल गांदी का ट्विटर अकाउंट बहाल पिछले एक हफ्ते से लॉक था राहुल गांदी का ट्विटर अकाउंट बाकी कॉंग्रेस ने ताओ के भी ट्विटर अकाउंट अनलॉक कर दिये गए नियमों के उलंग पर ट्विटर ने लगाई थी ये पाबंदी तो देखे ट्विटर का जो ये मामला चल रहा था एक हकते से उसको लेकर बड़ी ख़बर सामने आई है राहुल गांदी का ट्विटर अकाउंट बहार और साथ ही बाकी कॉंग्रेस ने ताओ के भी ट्विटर अकाउंट को नियमों के उलंगन करने पर ट्विटर ने ये पाबंदी लगाई थी एक हफते तक चल रहा था ये मसला राहुल गांदी के ट्विटर अकाउंट को लेकर बड़ी ख़बर सामने आ रही है राहुल गांदी का ट्विटर अकाउंट बहाल कर दिया गया है पिछले एक हफते स लौक था राहूल गांदी का ट्विटर अकाउंट जिस पर राहूल गांदी ने नराजगी भी जताई थी और कहा था कि उनके 1.9 मिलियन फॉलोवर्स के साथ ये अन्याय है और उसे के साथ बाकी कॉंग्रेस ने ताओ के भी ट्विटर अकाउंट अनलॉक कर दिये जा चुके नियमो के उलंगन पर ट्विटर ने पाबंधी लगाई थी कब एक हफते के बाद राहूल गांदी और बाकी कॉंग्रेस के नेताओं को भी उनका ट्विटर का अकाउंट वापस मिल चुका है त्विटर का कहना है कि नियमों के उलंगन पर ये पाबंधी लगाई गई थी राहूल गांधी के ट्विटर अकाउंट को लेकर ये बड़ी सबर सामने राहूल गांधी का ट्विटर अकाउंट बहाल कर दिया गया है फिछले एक हफते से लॉक था राहुल गांधी का tuitter account बाकी Congress नेताओ के भी Twitter account उनलॉक कर दिये जा चुके है नियमों के उलंगन पर ट्विटर ने ये पाबंदी लगाई थी जो एक हफते से राहुल गांधी और Congress नेताओ के Twitter account लॉक थे उस पर ट्विटर का कहना है कि नियमों के उलंगन पर ये पाबंदी लगाई गई थी हाला कि इस एक हफते के दौर के बाद सभी के ट्विटर अकाउंट उनको वापस कर दिये जा चुके हैं अनलॉक हो चुके हैं ट्विटर अकाउंट राहूल गांदी के ट्विटर अकाउंट को लेकर ये बड़ी खबर सामने